NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कि किस तरह से पूरे देश में विज्ञान विरोधी माहौल जो बनाया जा रहा है आ, उसको लेकर आ, किस तरह की चिंताएं हैं और आखिर क्यों हो रहा है ये सब। इन पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं न्यूज़क्लिक के एडिटर इन चीफ प्रबीर पुरकायस्थ। प्रबीर जी, थोड़ा ये बताइए कि लंबे समय से, ये यूं कहिए कि एचआरडी मंत्रालय जब से संभाला है निशंक जी ने, Ramesh Pokhriyal निशंक जी ने, तब से वो लगातार जो बयान दे रहे हैं, IITs में जाके बयान दे रहे हैं, कभी वो राम सेतु पर अभी आए, उससे पहले आयुर्वेद पर आए, उससे पहले एटम पर आए, ये सिलसिला लंबा चालू है। और आखिर क्यों उनको लग रहा है कि सब कुछ पहले था, अभी हमारे पास कुछ और करने के लिए नहीं है?
देखिए, पहली बात तो यह है कि इनकी विज्ञान विरोधी जो चिंता है इससे शुरू होती है कि भविष्य में कुछ भी करना है भूत में हो चुका है, तो इसीलिए भूत ही हमें रिसर्च करना पड़ेगा, उसी का शोध करना पड़ेगा, भविष्य के लिए शोध करने का कोई ज़रूरत ही नहीं है। इसमें दो चीज़ें होती हैं, एक तो है कि आप एक माइथोलॉजिकल पास्ट को लेके एक क्या कहते हैं फॉल्स नेशनलिज्म का अब माहौल बनाना चाहते हो। उसका उद्देश्य यह है कि आप अपने आप को और बड़ा करके आंकना चाहते हो, और क्योंकि आप mythology ऑफ द पास्ट को mythology ऑफ द प्रेजेंट से जोड़ना चाहते हो, तो एक तो इसका ये उद्देश्य है, जैसे मैं कहूँगा फॉल्स नेशनलिज्म का इस तरह से एक माहौल बनाना या कोशिश कर बनाने की कोशिश करना। तो अगर आप देखें तो पहले भी प्रधानमंत्री इन चीज़ों की बातचीत कर चुकी है, गणेश का सर सर ट्रांस प्लास्टिक एलिफेंट का हेड ट्रांसप्लांट हम करते थे पहले, जेनेटिक्स हमारे पास थी, गा, गांधारी की सौ बेटे जेनेटिक्स कुछ करके का मैजिक करके निकला है, फलाना धमाका है, तो बहुत पहले की है।
सर्जरी, प्लास्टिक सर्जरी हमारे पास थी,
पर अब जो है राम सेतु की जैसी बात कर रहे हैं, राम सेतु की बात बार बार आती है। तो राम सेतु को ये जैसे अगर आप देखें तो एक ऐसा फॉर्मेशन है जो समुद्र जब नीचे था, काफ़ी नीचे था, तब ये लिंक श्रीलंका, जो अभी सिंघल सिंघल का नाम है, उससे अब साउथ एशिया का एक ब्रिज था। इसके अलग अलग नाम से घोषित घोषणा है, नाम नामकरण पे मैं नहीं जाना चाहता हूँ, पर अगर आप देखें इस तरह के लैंड मासेस से जो जुड़ना ये समुंदर के लेवल के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये करीब एक लाख अस्सी हज़ार साल पहले कभी श्रीलंका साउथ एशिया में इस तरह का लैंड ब्रिज रहा होगा। तो राम अगर जो अभी हिस्टोरिकल जो हमारे पास रेमिनेंट्स मिलते हैं, जहाँ पर आप आर्कियोलॉजिकल कह सकते सिविलाइजेशन की निशानी मिलती है, मोहनजोदड़ो हड़प्पा भी करीब पाँच हज़ार, साढ़े पाँच हज़ार साल पहले, और इसके पहले एग्रीकल्चर कोई शहरी जीवन में नहीं थी।
जी
एग्रीकल्चर भी दो ढाई हज़ार उसके साल पहले की है। महेंद्रगढ़ जहाँ पर आपका पहला आपका मिलता है एग्रीकल्चर, वो भी हमारे यहाँ पर करीब दस हज़ार साल पुरानी है। तो एक लाख अस्सी हज़ार साल पहले वानर सेना राम जो है वो कल्पना है, और mythology को इस तरह से विज्ञान के साथ उसको जोड़ना ये पूरी तरह से न कि सिर्फ गलती है, बल्कि एक हमारे अंदर ये भी पैदा करना है कि वैज्ञानिक सोच ही गलत है, क्योंकि हमारे पौराणिक सोच जो है वही असलियत है।
हम्म।
तो आप सिर्फ शोध इस बात पे करेंगे Sanskrit पे, और Sanskrit की भाषा जिसकी बात ये कर रहे हैं,
क्योंकि अब तो उन्होंने बोला कि भविष्य का जो कंप्यूटर है वो Sanskrit ही को सबसे महान बताएगा और वहीं से सारी ज्ञान गंगा फिर दोबारा बहेगी।
दे, देखिए इसमें भी एक चीज़ है कि जो Sanskrit जानते हैं उनको मालूम है कि वैदिक Sanskrit और क्लासिकल Sanskrit जिसको हम कहते हैं वो अलग अलग भाषा एक हिसाब से है, एक दूसरे से संबंध ज़रूर रखते हैं, पर यह मतलब नहीं कि भाषा एक ही है। तो क्लासिकल Sanskrit जिस तरह से बनाई गई है वो एक कुछ हद तक इसकी स्ट्रक्चर अलग है, ना कि वैदिक Sanskrit से। तो ये भी इनको नहीं मालूम, समझते हैं कि Sanskrit क्योंकि हम एक ही भाषा के नाम से दोनों को बहुत बोलते हैं तो एक ही भाषा होगी, एक तो ये है। पर यह भी है कि Sanskrit सिर्फ अध्ययन करने से देखिए खर्चा बड़ा कम होता, IIT है उससे बड़ा लागत कर लगना करनी पड़ती है। और अगर हम देखें तो आज की दुख की बात यह है कि हमारी जो फोरमोस्ट इंस्टीट्यूशंस हमारे हैं विज्ञान के, टेक्नोलॉजी के, वो एक हिसाब से चीन या अमेरिका के तुलना में सेकंड रेट इंफ्रास्ट्रक्चर पे इस वक्त जिंदा है। तो उस मौजूदा इंफ्रास्ट्रक्चर,
जो मौजूदा मौजूदा IITs और बाकी सारे शोध संस्थान हैं।
शोध संस्थान बाकी तो छोड़ ही दीजिए, सबसे उन्नत शोध संस्थान अगर हैं AIIMS जैसा मेडिकल साइंसेस में, Indian Institute of Science Bangalore में है, Tata Institute of TIFR है फंडामेंटल रिसर्च, और IITs है।
जी।
These are सबसे अच्छे इंस्टीट्यूशन Science के हमारे पास हैं। इनमें से एक दो को छोड़ के, शायद AIIMS का कुछ हद तक और IISC को कुछ हद तक छोड़ के, इनकी इंफ्रास्ट्रक्चर पर लागत बहुत कम हो रहा है और ये हमको इस वक्त काफ़ी पीछे पहुंचा रहा है। इस वक्त चाहे चीन, Korea, Israel, America, Western Europe के कुछ देश, जर्मनी, इनमें इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी तेज़ी से आगे लिया जा रहा है, क्योंकि बिना शोध के इंस्ट्रूमेंट्स को जब तक उसमें आप लागत नहीं करोगे तब तक Sanskrit पढ़ के आपकी विज्ञान आगे बढ़ नहीं सकता। विज्ञान का तभी एडवांस होता है जब आप बुनियादी रिसर्च करोगे, और बुनियादी चाहे बायोलॉजी हो, चाहे जेनेटिक्स हो, चाहे फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो, उसके लिए सबसे सबसे ज़्यादा ज़रूरत है साधनों का।
जी।
इंस्ट्रूमेंट के बिना ये रिसर्च हो नहीं हो नहीं सकता।
हम्म।
200 साल, 250 साल, 300 साल पहले शायद सिर्फ एक घड़ी और पेंडुलम से आप रिसर्च कर सकते थे, वो समय गया। अब वो खर्चा क्यों नहीं, क्योंकि नहीं करना चाहते, इसीलिए Sanskrit पढ़ने का वो उपदेश देते हैं कि आप लोग Sanskrit से ही सब कुछ निकल निकालेंगे तो इसीलिए हमें लागत नहीं करनी पड़ेगी विज्ञान पे। ये सवाल है।
जी, प्रबीर, आपका रिश्ता जन विज्ञान से है, जहाँ पूरा एक अभियान चला जनता तक विज्ञान, वैज्ञानिक सोच को पहुँचाने का। आपका रिश्ता Science से है, टेक्नोलॉजी से है, आपकी जो पूरी पढ़ाई और सारा आपका ज्ञान है। ये बताइए कि आज की तारीख में 2019 में जब देश का शिक्षा मंत्री, और वो एक वाकया नहीं है, और तमाम जिन प्रीमियम इंस्टीट्यूट्स की आप बात कर रहे हैं, जो तमाम आला संस्थान हैं, वहाँ जाके जब वो ये बोलते हैं कि आयुर्वेद, जब वहाँ जाके बोलते हैं कि वेद, तो इसके पीछे दो चीज़ें हो सकती हैं कि या तो पॉलिटिक्स, आपने बताया कि खर्चा नहीं करना चाहते, दूसरी तरफ जिस तरह का वो देश बनाना चाहते हैं, तो क्या इस देश में तकनीक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी? चंद्रयान भेज के भी तो दावा प्रधानमंत्री करते हैं कि हमने सबसे पहले भेजा, तो वो वो अपेक्षा तो देश को रहेगी ही, तो वो जो कमी रहेगी कि आप एक तरफ तो गाय गोबर और मनुस्मृति की तरफ देश को ले जाना चाहते हैं, दूसरी तरफ विज्ञान के बिना देश कैसे चल सकता है, क्या ये भी चला पाएंगे क्या?
देखिए, गो, गोबर में तो विज्ञान फिसल ही जाता है, वो आगे नहीं बढ़ सकता है। पर सवाल आप जो कह रहे हैं कि इसकी बहुत अहमियत ये है कि नेहरू को ये जो तिलांजलि देना चाहते हैं, तो इसका मतलब नेहरूवियन स्ट्रक्चर जो बना था, मैं नेहरूवियन एक संक्षिप्त शब्द की तरह इस्तेमाल करता हूँ, उसके पीछे पूरी नेशनल मूवमेंट उसके साथ जुड़ा हुआ था, चाहे सुभाष बोस हो चाहे अंबेडकर हो, सब इसके साथ जुड़े हुए थे कि एक हमारा देश विकसित तभी हो सकता जब हमें वैज्ञानिक सोच होगा, टेक्नोलॉजी Science के इंस्टीट्यूशंस होंगे, जो कि हमें कॉलोनियलिज्म के तहत नहीं मिल पाता। तो ये जो सोच जब उसको तिलांजलि देना चाहते हैं नेहरू जी के साथ साथ, तब उसका एवज में रखेंगे क्या? तो देखिएगा, आरएसएस का कभी भी ये बात नहीं रहा कि हमारे यहाँ डेवलप करने के लिए अर्थनीति को मजबूत करना है और इसमें विज्ञान और टेक्नोलॉजी को निजी विकास की ज़रूरत है। इसका उनका हमेशा सोच ये रहा है, जो MODI जी की भी बातों से या नीतियों से पता चलता है कि विदेशी पूंजी को बुला लेंगे, वो हमें टेक्नोलॉजी भी दे देगा, यहाँ पे उत्पादन भी करेगा, हमारी इन सब चीज़ों की ज़रूरत खुद डेवलप करने की ज़रूरत नहीं है।
और वैज्ञानिक इंस्टीट्यूशंस भी करना है तो आदिम प्रेम जी, आज़म प्रेम जी हैं, शिव नादर है, ये सब भी कर लेंगे। तो ये जो एक सोच है कि निजी यूनिवर्सिटीज, निजी इंस्टीट्यूशंस और विदेशी पूंजी देश का उत्पादन करेगा, ये इनका बेसिक समझ देश के बारे में है। इसीलिए पब्लिक सेक्टर को जिसको जिस तरह से कहते कि श्मशान घाट के तरह ले जाना चाहते हैं, वही हश्र जो है वैज्ञानिक वैज्ञानिक इंस्टीट्यूशंस की मेरे ख्याल से होने वाला है।
जी।
यही देश के सामने बहुत बड़ा खतरा है, क्योंकि ये खतरा आज़ादी की है। ये खतरा फिर हमें गुलामी की ओर ले जाएगा। और इस तरह के मनोवृत्ति जो तैयार कर रहे हैं सिर्फ Sanskrit पढ़ के, उससे ज्ञानवर्धन तो नहीं होगा।
हम्म। और Sanskrit भी एक लिमिटेड सेक्शन ही के लिए, एक लिमिटेड तबके के लिए ही उपलब्ध रही है और उसका जाति आधारित ज्ञान भी लंबे समय से आलोचना का केंद्र बना रहा है। जितने भी प्रगतिशील आंदोलन चले हैं उनका भी कहना था।
पर उसको
और विज्ञान की भाषा क्या Sanskrit हो सकती है, क्योंकि एक जो चिंता जताई जा रही थी कि उन्होंने कहा कि जो भविष्य का कंप्यूटर है वह Sanskrit का कंप्यूटर है, वो Sanskrit को ही सबसे उत्कृष्ट भाषा में, तो एक डिस्क्रिमिनेशन बिटवीन लैंग्वेजेस, भाषाओं में जो एक भेदभाव है,
देखिए इनकी क्या कहते हैं ना, तथ्यों पर मत जाइए, ठीक है ना, क्योंकि इसको उस पर तथ्य के रूप में उस पे उसको उसके बारे में बातचीत करना, उसको एक रिस्पेक्ट, इज्जत देना हो जाता है। तो ये सब छोड़ दीजिए इन सब बातों के। सवाल है कि विज्ञान की भाषा अलग है, ना अंग्रेजी है ना Sanskrit है। विज्ञान की भाषा मैथमेटिक्स है, जेनेटिक्स की भाषा, उस पर आजकल कंप्यूटर Science की एल्गोरिथम्स के अलावा आप जेनेटिक्स भी नहीं कर सकते हैं। तो ये Sanskrit अंग्रेजी के आधार पे विज्ञान नहीं चलता। विज्ञान की जो सामग्री है उसको समझने के लिए, विज्ञान पे शोध करने के लिए शोध करने की ज़रूरत है। जब तक आप शोध नहीं करेंगे तब तक आप विज्ञान को समझ भी नहीं पाएंगे पूरी तरह से। तो आज के कटिंग एज Science अगर करना है तो शोध की ज़रूरत है। शोध ट्रेनिंग होता है, तभी आप विज्ञान में ट्रेनिंग पाते हैं। करके सीखते हैं, पढ़ के नहीं सीखते, सिर्फ पढ़ के और करके सीखते हैं। एक्शन के बिना, और एक्शन का मतलब इन नेचर से इंटरैक्ट किए बिना अब विज्ञान को आगे नहीं ले जा सकते। इसीलिए मैं भाषा की बात नहीं करना चाहता हूँ, बल्कि विज्ञान की प्रक्रिया पर ही ये आघात कर रहे हैं। ये क्या कहते हैं ना, रटना और विज्ञान करने में फ़र्क है। ये तो हमें रटने की तरह ले जाना चाहते हैं, ना कि अभिज्ञान की तरह।
जहाँ से हम बहुत मुश्किल से बाहर निकल के यहाँ तक आए हैं,
पूरी तरह से कहाँ निकले हैं, देख ही रहे हैं कहाँ जा रहे हैं, फिर फिर वापस जाने के।
फिर वापस, फिर वाप, फिर वापसी वापसी की तैयारी हो।
एवोल्यूशन हम बंदर नहीं बन सकते, पर सोशल एवोल्यूशन से पीछे जा सकते हैं।
पीछे जा सकते
बायोलॉजिकल एवोल्यूशन नहीं, सोशल एवोल्यूशन से पीछे जा सकते हैं।
जी।
वही उसी मुहिम पर हम खड़े हैं इस वक्त।
तो ये खतरा बहुत तगड़ा है विज्ञान के लिए। और मुझे लगता है कि एक बहुत दिलचस्प बात जो आपने कही कि सब कुछ बाहर से अगर मंगा के या सब कुछ निजी क्षेत्रों में किया जाएगा तो जो हमारा दिमाग है, जो यहाँ के बहुसंख्य बच्चों का दिमाग है, जो वैज्ञानिकों का दिमाग है, उनकी जो शोध की एक लालसा और एक जो ललक है, उस सबको हम तिलांजलि दे देंगे। हम सब मानेंगे कि बाहर से जो लोग आ जा रहे हैं या ये या ये लोग जो ब्रेन ड्रेन की बात है कि यहाँ से जो लोग हैं वो बाहर जाएं और बाहर से जो कुछ भी तैयार माल है उसे हम खरीद लें।
वो बाहर जाएँगे, वो बाहर जाएँगे। देखिए, विज्ञान का खतरा नहीं है, खतरा हमारी है, ठीक है ना।
जी हाँ।
विज्ञान का कोई खतरा नहीं, विज्ञान अपना बचाव कर लेगा, खतरा हमारी है।
हम्म, तो सवाल वही है कि इस खतरे से जो विज्ञान के ऊपर है, वैज्ञानिक सोच के ऊपर है, इससे हम कैसे लड़ेंगे? और इस तरह की जो तमाम फ़लसफ़े या घोषणाएं हो रही हैं कि अब इसी दिशा में जाना है, इससे हम कैसे मुकाबला करेंगे? ये आ, सिर्फ हमें ही नहीं, वैज्ञानिकों को ही नहीं, पूरी देश के आ, लेवल पर लोगों को सोचना ज़रूरी है कि विज्ञान, वैज्ञानिक सोच और आगे बढ़ने की जो पूरी प्रक्रिया है उसे हम कैसे ज़िंदा रख पाएँ। शायद आज सबसे बड़ा सवाल हमारे सामने यही है। शुक्रिया।